सो, नमस्कार भाइयों कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करता हूँ जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे खुश होंगे और अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। And welcome to this video. अब दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको आज जिस टॉपिक के बारे में बात बताने वाला हूँ डेफिनेटली आपका लोन सिस्टम ही है कि आप लोग लोन कैसे लोगे और एक लाख रुपये तक का लोन कैसे ले सकते हो। लेकिन मैं यहाँ पे बता रहा हूँ एक लाख में बहुत कम बता रहा हूँ। ये जो आज की इस वीडियो में जो मैं आपको लोन लेने का पूरा प्रोसेस समझाने वाला हूँ ना इस लोन प्रोसेस में आप लोग जानोगे कि आप एक लाख से पच्चीस लाख रुपये तक का लोन कैसे ले सकते हो। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि ये लोन आपके बाकी के पर्सनल लोन्स की तरह नहीं होने वाला है और आप इसको personal loan भी कह सकते हो। कंफ्यूजन काफ़ी क्रिएट हो रहा है, लेकिन मैं आपको इसका नॉर्मल से बता दूं कि आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन ज़रूर से होती है जो कि हर किसी के फ़ोन में, ज़्यादातर लोगों के फ़ोन में वो एप्लीकेशन होती है। कुछ लोग यूज़ करते हैं, कुछ लोग उसका यूज़ यूज़ नहीं भी करते हैं। लेकिन जो लोग यूज़ नहीं करते और जो लोग यूज़ करते हैं, मैं उनको बता दूँ कि वो दोनों ही तरीकों वाले लोगों के पास जो है वहाँ से आप लोग ईजिली loan apply कर सकते हो। जो आप लोन लेने के लिए जो है अलग अलग लोन प्लेटफॉर्म पर सर्च करते हो, वीडियोज़ देखते हो और बाकी सारे जो एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हो, उसकी आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। इनफैक्ट वो जो एप्लीकेशन है वो एक मल्टीटास्किंग एप्लीकेशन है, जो वो अपना जो मेन काम है वो तो करती ही करती है, इसके साथ में वो आपको लोन दिलवाएगी। और वो किस तरीके से लोन दिलवाएगी वो मैं आपको आज की इस वीडियो में प्रोसेस बाय समझाने वाला हूँ। सबसे अहम बात यह है कि ये जो लोन आपको मैं आज बताने वाला हूँ, जिस लोन का आज आप apply करने वाले हो, इस लोन को लेने के लिए आपको कहीं भी बाहर जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। सारा काम आपका घर बैठे ही होने वाला है। तो आप इसे ये भी कह सकते हो कि आप घर बैठे इजिली एक लाख रुपये तक का लोन ले सकते हो, ये भी आप लोग इजिली कह सकते हो। इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो लोन है इसको apply करने का पूरा step by step with process by process आपको आज की इस वीडियो में बताई जाएगी। तो स्टेप के साथ में वीडियो को कहीं स्किप ना करें, ये बहुत बड़ी भूल हो जाएगी अगर आपने वीडियो के कहीं भी किसी भी पार्ट को स्किप कर दिया तो। इसी के साथ में करना यह है कि इस वीडियो को सबसे पहले यहाँ पे पूरा एंड तक देखने के साथ ही डॉक्यूमेंट बेसिस के लिए आप लोग अपना आधार कार्ड और मेन मेन जो है पैन कार्ड, इसको आप लोग अपने साथ में रखें, क्योंकि इन दो डॉक्यूमेंट्स की आज बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ने वाली है लोन को apply करने के दौरान। और साथ ही अगर आप लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हो, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो, तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करना है। कुछ भी हो जाए वीडियो को लाइक करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं करोगे तो मुझे पता चलेगा ही नहीं कि आप लोग मेरी इस वीडियो को देख रहे हो। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें, वीडियो को लाइक करने के साथ ही वीडियो को शेयर करें, व्हाट्सएप पे शेयर करो, फेसबुक फेसबुक पे शेयर करो और हर जगह फैला दो जहां पे भी आप लोग इस वीडियो को फैला सकते हो। इस वीडियो को दबा के शेयर करो अपने उन सभी दोस्तों के बीच में जिनको लोन की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है। इसी के साथ में जो ये सब्सक्राइब बटन है इस पर आपको क्लिक करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चैनल को सब्सक्राइब करने का सबसे पहला मेन फायदा ये होगा कि आप लोग हमारे कम्युनिटी के मेंबर बन जाओगे। दूसरा फायदा ये होगा कि कम्युनिटी के मेंबर बनने के साथ ही आपको पता है हम डेली वीडियोस डालते हैं, जिससे फायदा आपका ये होगा कि आप रोजाना बेसिस पे कुछ ना कुछ नया सीख पाओगे। जब कुछ ना कुछ नया सीख पाओगे तो आप जब खुद नया सीखोगे तो दूसरों को भी तो सिखा पाओगे ना कि आपको लोन कैसे लेना चाहिए, कैसे apply कर सकते हो और बाकी सारी चीज़ें। तो इससे आपका भी फायदा है और दूसरों का भी फायदा है और जो लोन संबंधित समस्याएं हैं वो भी खत्म होगी धीरे धीरे। और साथ ही जो कॉमेंट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स है, यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम लिखना है, आप लोग किस जगह से वीडियो देख रहे हैं ये लिखना है और साथ ही आपके लोन लेने का मेन पर्पस, मेन कारण क्या है ये भी नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है, ताकि मुझे आप लोगों के लोन लेने का एग्जैक्ट रीज़न, जो मेन रीज़न है वो पता चल सके। तो कुछ चीज़ें हैं जो कि आप लोगों को करनी होगी। अब हम शुरू करते हैं हमारे मेन वीडियो को और जानते हैं कि आप लोग यहाँ से लोन कैसे apply कर पाओगे और वो कौन सा online loan एप्लीकेशन है। तो सबसे पहले बता दूं कि आपको करना क्या है। यह है हमारी वीडियो जो कि आप लोग अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। वीडियो के जस्ट नीचे आपको ये टाइटल देखने को मिल रहा होगा जो कि मैंने अंडरलाइन किया हुआ है।
तो ये जो टाइटल है आपको इजीली इस टाइटल पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस टाइटल पे क्लिक करोगे ना, आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स जब खुल जाए तो थोड़ा सा ऊपर बढ़ना है ऊपर, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स के साथ यहाँ पे वेबसाइट की लिंक दी हुई है जो कि मैंने अंडरलाइन की हुई है। ये आप देख सकते हैं ध्यान से, यहाँ वेबसाइट की लिंक है। आपको इस Website Link पे सबसे पहले तो क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लोग इस Website Link पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के साथ ही जो लिंक है वो ऑटोमेटिक गूगल से कनेक्ट हो जाएगी। और जैसे ही आपकी लिंक गूगल से कनेक्ट हो जाए, आपको थोड़ा सा वेट करना है। और यहाँ पे सबसे पहले आपके सामने एक वेबसाइट शो करेगा, या फिर वेबसाइट का गूगल सर्च रिजल्ट भी कह सकते हो, ये शो करेगा। और यहाँ जो मैंने फर्स्ट वेबसाइट को अंडरलाइन किया हुआ है, आपको इस वेबसाइट पर क्लिक करना है जिसका नाम है Loanpaao डॉट इन। ये सबसे बड़ा लोन प्लेटफॉर्म है जहाँ से आप लोग लोन apply कर सकते हो। और बाकी सारी चीज़ों के बारे में आगे मैं डेफिनेटली बताऊंगा, लेकिन आपको यहाँ पे आने के साथ ही सबसे पहले इस वेबसाइट पे क्लिक करना है। वेबसाइट पे क्लिक करोगे, वेबसाइट के अंदर पहुंच जाओगे। इसके बाद आपको लोन को कैसे प्रोसेस और कैसे apply करना है विद स्टेप बाय स्टेप हम लोग उसके बारे में बात करेंगे। और ये चीज़ करने के साथ ही जो आपका पहला स्टेप है, पहला तरीका है, वो डेफिनेटली यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अब पहला तरीका खत्म होने के बाद आपको करना क्या है, आपको नेक्स्ट स्टेप की ओर आगे बढ़ना है। नेक्स्ट स्टेप कहे तो आपको बता दूं, आपके फ़ोन में कोई ना कोई ब्राउजर जरूर होगा जो कि आप लोग यूज़ करते हो। जैसे मेरे फ़ोन में क्रोम ब्राउजर है, गूगल ब्राउजर है, आपके फ़ोन में अलग ब्राउजर हो सकते हैं। तो आप किसी भी ब्राउजर का यूज़ करना है। करना क्या है कि आपको अपने फ़ोन का सबसे पहले ब्राउजर ओपन करना है। जैसे ही ब्राउजर ओपन करोगे, गूगल का सर्च इंटरफेस भी ऑटोमेटिक खुल जाएगा। आप लोग भी ये बात जानते हो। जैसे ही गूगल का सर्च इंटरफेस खुल जाए तो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा सर्च और टाइप वेब एड्रेस का ऑप्शन जो आपको दिख रहा है। आपको यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहले इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जाके जो मैं आपको वर्ड बता रहा हूँ, इस वर्ड को जाके आपको सिंपल सर्च करना है जो कि है Loanpaao डॉट इन। और इस वर्ड को जाके आपको इजीली कर देना है सर्च। सर्च करने के बाद गूगल का सर्च रिजल्ट आ गया, जैसे कि आपको मोबाइल स्क्रीन पे दिख रहा होगा। लेकिन बहुत सारे लोगों को मैं बता दूं कि बहुत मिस्टेक करते हैं, तो वो चीज़ आप ना कर पाओ, इसलिए मैं इसको जूम कर देता हूँ एक बार कि मैंने लिखा क्या है एग्जैक्ट। तो ये जो मैंने वर्ड लिखा हुआ है Loanpaao डॉट इन, और इसको मैंने जैसे लिखा हुआ है, आप चाहो तो इस चीज़ का स्क्रीनशॉट ले लो या फिर वीडियो को पॉज करके अभी लिख के आ सकते हो, जिससे आपकी गलती करने की संभावना है वो कम हो जाए। जब आप लोग ये सेम चीज़ जाके लिख के आ जाओगे तो यहाँ पे गूगल का सर्च रिजल्ट जो है आपके सामने शो कर रहा है, जो कि आप लोग अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हो। तो जो वेबसाइट आपके सामने आ रही है Loanpaao डॉट इन की, ये वाली, आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप लोग इस फर्स्ट वेबसाइट पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के साथ ही आप लोग पहुंच जाओगे Loanpaao डॉट इन के ऑफिशियल वेबसाइट पे। एंड वहां पहुंचने के बाद फिर आपको पता चलेगा कि आप लोग वो कौन सा एप्लीकेशन है जिसके माध्यम से आप लोन apply करने वाले हो, और वो मल्टीटास्किंग एप्लीकेशन कौन सा है जिससे आप लोग एक लाख से पच्चीस लाख तक का लोन इजीली apply कर सकते हो, और वो कौन से कैटेगरी के लोन में आएगा, ये सारी बातें आपको बताऊंगा। लेकिन इसके लिए आपको इस वेबसाइट के अंदर आना होगा। तो करते हैं इस वेबसाइट पर क्लिक। तो वेबसाइट पे क्लिक करने के साथ ही आपको थोड़ा सा इंतजार करना है, जहां पे हमारी वेबसाइट ओपन हो रही है। जैसे कि आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं, वेबसाइट ओपन हो चुकी है। वेबसाइट ओपन होने के साथ साथ ही जो आपको करना क्या है, लेफ्ट साइड में यहाँ पे आपको थ्री बार्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे काफ़ी सारे यहाँ पे आपको लोन के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जिसमें से आपको एक app loan का भी सेक्शन दिखेगा। इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के साथ ही जो आपका Loanpaao डॉट इन का जो app loan का लेबल है ये खुलेगा। फिर राइट साइड में यहाँ पे आपको एक सर्च बार दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जाके टाइप करना है make my trip.
अब आप लोग मेरे से बहुत सारे लोग समझ गए होंगे कि मैं आज किसके बारे में बताने वाला हूँ, बट आपको ये पहले आके सर्च करना होगा make my trip, और ये चीज़ सर्च करने के बाद आपके सामने आ जाएगा कि make my trip Se loan kaise le. जी हाँ, आप लोगों ने कभी सोचा था कि आपको इस एप्लीकेशन से भी लोन मिल जाएगा, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कैसे मिलेगा विद प्रूफ और लाइव apply करके, ठीक है। तो आपके सामने जब ये एप्लीकेशन, जब ये आर्टिकल दिखे तो सबसे पहले इस एप्लीकेशन और आर्टिकल के बीच में जो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करोगे आप लोग इस आर्टिकल के अंदर आ जाओगे। आर्टिकल के अंदर क्या है, यहाँ पे आपको जानकारी मिलेगी। सबसे पहले जिनको नहीं पता कि make my trip क्या है उनको इनके लिए इन्फॉर्मेशन भी है। दूसरी बात, make my trip Se loan कितना मिलता है, कैसे मिलता है, और सबसे अहम बात make my trip Se loan apply कैसे करना है, इसके बारे में सारी जानकारी यहाँ दी हुई है। तो पूरी जानकारी को आप लोगों को ढंग से पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद नीचे जाना है और यहाँ पे जाने के साथ ही सबसे नीचे जब आप लोग जाओगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा apply now का बटन, जो कि आपके मोबाइल स्क्रीन पे शो कर रहा है। ये जो apply now का बटन है ना, आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के साथ ही पहुंच जाओगे make my trip के मेन होम पेज पे या फिर मेन ऐप पेज भी कह सकते हो। एंड वहाँ पहुंचने के बाद फिर आपको कैसे स्टेप बाय स्टेप लोन को apply करना है और बाकी सारी चीज़ें करना है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो इस apply now के बटन पर करते हैं क्लिक। तो जैसे ही आप लोग यहाँ पे apply now के बटन पे क्लिक कर दोगे, सीधा पहुंच जाओगे make my trip app के मेन होम पेज पे। यहाँ पहुंचने के बाद आपको सबसे पहले करना क्या होगा, साइन अप करना होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों का लॉगिन होगा भी, लेकिन बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होगा आज तक इसका यूज़ कैसे करना है। तो यहाँ पे आप लोग दो तरीके से लॉगिन कर सकते हो और दोनों तरीकों से ही लॉगिन करना है, ऑप्शन नहीं है। तो सबसे पहले आप मोबाइल नंबर डाल के, ओटीपी डाल के ईजिली आप लोग लॉगिन कर जाओगे। दूसरा आपको अपने जीमेल से भी लॉगिन करना होगा। कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करने के साथ ही आपका मेन होम पेज खुल जाएगा make my trip का, जो कि ऐसा शो होगा। जब आपके सामने कुछ ऐसा शो हो जाए तो यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको जो है माई ट्रिप्स का ऑप्शन है, ट्रिप आइडिया का ऑप्शन है और लास्ट में आपको जो है यहाँ पे ट्रिप मनी का ऑप्शन दिख रहा है, जो कि मैं हटा देता हूँ, इसको आप देख सकते हो। ये जो है ट्रिप मनी का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस ट्रिप मनी के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के साथ ही आप लोग ट्रिप मनी पेज पे आ जाओगे और यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसने 100 करोड़ से ज़्यादा जो है ट्रैवल लोन दिया है। अब ये जो मैंने आपको लोन के बारे में बताया, ये एक personal loan भी कह सकते हो, लेकिन आप इसको ट्रैवल लोन भी कह सकते हो। अब इसका मेन मकसद क्या है लोन देने का, देखो होता क्या है ना, बहुत सारे लोग जो है कभी बार सफ़र करना चाहते हैं, कई जगह पर जाने चाहते हैं, बट उस टाइम जो है उनके पास पैसे नहीं होते। तो ये एक तरीके की ट्रिप मनी या फिर ट्रैवल लोन भी कह सकते हो, जो कि आपको make my trip provide करवाती है इसकी हेल्प से, ठीक है। तो यहाँ पे आने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे पे लेटर का एक नया ऑप्शन है कि आप पहले यहाँ से make my trip से पैसे ले लो और अगर आप स्पेंड कर लोगे अच्छे से कोई बात नहीं है, स्पेंड करने के बाद आप उसको ईएमआई बेसिस या फिर एनुअल बेसिस पे कभी भी चुका सकते हो make my trip को। तो ये बहुत अच्छी बात है। इस, आज हम यही जानेंगे। तो इस वाले ऑप्शन में आपको ईजिली क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे, अब यहाँ पे आपको जो है एक्सपीरियंस शेयर किए जा रहे हैं लोगों के द्वारा कि एटी थाउजेंड से ज़्यादा जो है ईजी ई है। तो इसका मतलब ईजिली है कि आप जितना भी यहाँ से ट्रैवल लोन लोगे उसको आप ईएमआई पर वापस कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे apply now का जो सेक्शन दिख रहा है, जो कि आपको customer benefit from personal loan का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे जो आपको सबसे पहले जो डिटेल्स आ गई है, सबसे पहले यहाँ पे आपको पैन कार्ड नंबर डालना है, जो कि मैंने आपसे कहा था पैन कार्ड आधार कार्ड दोनों साथ में रखना, तो पैन कार्ड का नंबर और पैन कार्ड में जो आपका पूरा नाम है वो, Male female, date of birth, email ID, current pin code, mobile number, monthly income और रेजिडेंशियल इनकम। तो कंपनी नेम डालने के बाद आपको आगे बढ़ना है, इजीली आगे बढ़ जाओगे। फिर यहाँ पे आपको और इन्फॉर्मेशन देकर जो है I agree and continue के बटन पर क्लिक कर देता है, क्लिक कर देना है। मतलब ऐसे ही मैं बता दूं, ये जो एप्लीकेशन लोन दे रही है जो कि है make my trip, ये इंडिया लैंड्स के साथ में पार्टनरशिप है। तो इंडिया लैंड्स के बारे में जिनको नहीं पता, बता दूं कि जितने भी लोन कंपनीज है उनको ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म वही बनाता है। तो इजीली ये चीज़ apply कर देना है और यहाँ पे फिर आपको अपना लोन अमाउंट चूज़ करना है कि आपको चाहिए कितना, और ईजी आपका make my trip से जो है loan apply हो जाएगा। जब loan apply हो जाएगा तो यहाँ पे अप्रूवल के बाद आपको अपनी बैंक की डिटेल्स डालनी है और जो आप बैंक की डिटेल्स डालोगे तब आपके जो है बैंक अकाउंट में जो आपके जो ट्रैवल लोन है वो आ जाएगा। तो ये बहुत आसान तरीका है जहाँ से आप लोग ईजिली लोन ले सकते हो। बाकी अगर आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आई है, नीचे कमेंट्स पूछ सकते हो, डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की लिंक दी है वहाँ जाके पूछ सकते हो, या फिर मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। टाटा, गुड बाय, टेक।